Guys welcome to my channel ABROCKZZ Team. तो अभी एक मैच होने वाला है सीरियल लीग का tor vs mil के बीच दो घंटे उनचास मिनट के बाद। तो बात करें मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। चलते हैं आगे, बात करें अगर हम इस मैच की तो टी ओ आर और मिलन में डेफिनेटली मिलन जीतेगी यार। आपको बाकी क्या लगता है अपनी राय आप दे सकते हो कमेंट सेक्शन में, ऐसी बात नहीं है, मैं सबकी बात सुनता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है गाइस। लेकिन मैं आपको बता दूँ मिलन ही जीतेगी क्योंकि Milan top of the table में सबसे टॉप है। पिछला मैच मानता हूँ अच्छा नहीं गया मिलन टीम का, एज you know आपको पता है कि बीओजी के खिलाफ अच्छा नहीं प्रदर्शन कर पाए, तो इसमें कोई बात नहीं, हर हर बार ऐसा होता, मतलब एक आध बार ऐसा होता है कि गोल नहीं होता दोनों तरफ से। मैं बात करूँ गोलकीपर की, इन्होंने Chance दिया एट्रिड बैरिशा को, एट्रिड बैरिशा को एक ज़बरदस्त Chance दिया, पहले Chance में ही खेल गया एकदम, आ, मतलब ज़बरदस्त। उम्मीद ऐसी थी नहीं लेकिन खेला बहुत अच्छा, लिटरली अभी तक गेम याद है मुझे इस प्लेयर की। आगे से अगर मैं बात करूं टी हर्नांडिस की, then there was T O Hernandez, पिछले मैच में मेरा कैप्टन था, मेरा क्या सब ओपोनेंट्स का कैप्टन था, क्योंकि इस मैच में तो मैंने मतलब बहुत कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे, ऑल ओवर सबका ही कैप्टन था ये बंदा, मैं कोई एक लौता नहीं हूँ भाई, मेरा कैप्टन ही सबका था, कहीं आप बोलो हमारा भी था, मैं तो खुद ही कह रहा हूँ। एंड डी कैलाबेरिया की बात करें, डेविड कैलाबेरिया, तो अब ध्यान से सुनना, समझने की बात है, ध्यान से पूरा। तो टी हर्नांडिस, डी कैलाबेरिया, आपको बता दूं कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो सिलेक्शन देखना छोड़ दूं, मैं आपको बता दूं कैलाबेरिया का जो खेलने का तरीका है वो बाकियों से डिफरेंट है। एंड दूसरी बात ये कि कैलाबेरिया का डिफरेंट तरीका इसलिए है क्योंकि गाइज मैं आपको बता दूं ये सेकंड डिफेंडिंग में हर बार रहते हैं, तो आपको हमेशा लगेगा कि इतना कंसिस्टेंस में कैसे चल रहा है। तो आपको यही बता दूं कि जैसे आज के मैच में अब आप कई लोग ऐसे आपको देखेंगे इतने अनोखे हैं कि पिछले मैच में कालोलू को लिया ही नहीं हुआ था। मैं मानता हूँ कि उस तरफ से गोल नहीं हुआ, इस तरफ से भी गोल नहीं हुआ तो आप जीत गए, लेकिन अगर मिलन टीम गोल कर देती ऐसा हारते ना बाकी सब आपके ओपोनेंट। मतलब मैं तो वेट कर रहा था नब्बे मिनट तक, मतलब आप मानोगे नहीं रात का मैच था, पूरा मैच देखा मैंने, एक मतलब जब मैं सोया तक नहीं इस मैच के, मतलब जब ये मैच चल रहा था। तो मैं सीधी सीधी बात कह रहा हूँ कि मिलन का गोल आज होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है यार। एंड आगे से बात करें नेक्स्ट ईयर की, फिकायो को लूँगा, फिकायो तो फिर कईयों का था क्योंकि लोग नाम देखते हैं लेकिन हम काम देखते हैं गाइस। आगे से अगर मैं बात करूँ डब्ल्यू सिंगो की, डब्ल्यू सिंगो बीच में चलने लग गया था, आप मानेंगे नहीं कि गाइस मेरा कई बार कैप्टन भी रहता था ये बंदा, बड़ी बड़ी टीम्स के खिलाफ भी मेरा कई बार कैप्टन रहा है, लेकिन अगर आप तो इस वक्त अगर आप इसे अपनी टीम में भी ले रहे हो तो मैं कहता हूँ बहुत बड़ी बात है। एंड आगे से बात करें बैनेसर की, तो बैनेसर कई लोगों की हार का कारण ये तीनों प्लेयर में से एक बनता ही बनता है, कभी बैनेसर, कभी तोनाली, कभी मैसियस। अब मैं आपको सही बोलूँ तो मैसियस जो प्लेयर है वो है स्ट्राइकर, पिछले मैच के अंदर खेला पैंतालीस मिनट, गुस्सा इतना आया था कि ये बंदा मैंने एक इज्जत से लिया, छिहत्तर अस्सी मिनट खेलने वाला बंदे को आप पैंतालीस मिनट में सब्सटीट्यूट कर रहे हो एंड बैनेसर को आप लोग खिला रहे हो सत्तर मिनट किस बेस पे। और उसके बाद इनका एक एक और प्लेयर सैंड्रो तोनाली, जो कि I don't like this player, but ये अपनी टीम का Chance क्रिएटर है तो अच्छे पॉइंट दे जाता है, इसलिए आप तो ना, मैं आपको सही बोलूँ तो मैसियस ग्रैंड लीग में ट्राई ज़रूर करना, मेरा तो फेवरेट प्लेयर है, आज मैं खुद ही नहीं ले रहा क्योंकि मुझे आपको भी देखना है यार। कल्ला अकेला अगर मैं करता रहूँ, अगर अकेला ही मैं प्लेयर्स लेता रहूँ लेता रहूँ और रिज़ल्ट ऊपर नीचे हो तो मेरे को आपको, आप सबको भी देखना है, तो इसलिए मैं बेनासर के साथ सेफ जाऊँगा। दिखने में अठारह परसेंट सिलेक्शन ज़रूर है, लेकिन आपको सिलेक्शन नहीं देखनी, आपने काम देखो गाइस। इसलिए मैं अगर आपने इसकी जगह सैंड्रो लेना तो आप ले सकते हो, मैसिस लेना है वो भी ले सकते हो, लेकिन बेनासर गोल तो नहीं करेगा लेकिन पॉइंट्स अच्छे दे जाएगा। आगे से बात करें नेक्स्ट प्लेयर की, यहाँ पर है वन अनदर प्लेयर रोलैंडो रोलैंडो जो कि नॉर्मल प्लेयर है, साढ़े आठ क्रेडिट में एक ऐसा प्लेयर आपको दे रहा हूँ, मतलब मिल रहा है, मैं क्या दे रहा हूँ, मिल रहा है आपको, जो कि नॉर्मल है और Chance क्रिएशन अच्छी करता है। एंड आगे से बात करें स्ट्राइकर्स की, ज़्लाटन इब्राहिमोविक को हाफ टाइम के बाद लाया गया तो लोगों ने शोर मचा दिया कि मिलन गोल कर देगी, मिलन गोल कर देगी, लेकिन एक प्लेयर के आने से गोल नहीं हो सकता। मैं आई रिस्पेक्ट, मैं फुल्ली रिस्पेक्ट करता हूँ इस प्लेयर को, मेरे को पता है कैसा खेलता है ये और आपको इसके पता है ये बारे में, एंड बहुत बढ़िया प्लेयर है। एंड गिरियोड की बात करें तो ओलिवर गिरियोड को कई लोग क्या करते हैं कि कंसिस्टेंसी परफॉर्मेंस ना खेलने के कारण लोग इसे अपनी टीम में तो लेते हैं, लेकिन कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं रखते, और इस बात का फ़ायदा उठा सकते हो आप लोग। तो अब आप बोलो कि फ़ायदा कैसे उठाना है। फ़ायदा उठाना ये है कि एक तो टीम में ले लो, वो ठीक है ले लिया, उसके बाद क्या करना है, वाइस कैप्टन रख दो, चुपचाप वाइस कैप्टन रख दो, क्योंकि गिरियड और लियाओ में से अगर एक भी बंदा गोल कर गया ना, एक भी, तो मैं आपको लिटरली बता रहा हूँ, भले आपने फोर मेंबर कॉन्टेस्ट लगाया हो, भले आपने थ्री मेंबर लगाया हो, आप ऑटोमेटिकली आगे बढ़ते ही जाओगे। और बेलोटी की बात करें, बेलोटी और ब्रैकेलो में से पहले ब्रैकेलो पेनल्टी लेता था, अब इन्होंने बेलोटी को पेनल्टी देना शुरू कर दिया, तो मैं उस चीज़ को देखकर ये ले रहा हूँ, नहीं तो ब्रैकेलो भी अपनी जगह बेस्ट है और ब्रैकेलो ने तो बड़ी बड़ी टीम्स के खिलाफ तक गोल कर रखा है, आप देख सकते हैं यूडिनेस हो गई, उसके बाद वेनेजिया तो चलो बड़ी टीम नहीं है। उसके बाद अगर मैं बेलोटी की बात करूँ तो बेलोटी भी काफ़ी बढ़िया है, कंसिस्टेंस परफॉर्मर है, हर कुछ दिनों बाद एक ना एक गोल करता ही, कंसिस्टेंसी में करता है, वैसे ये बात नहीं है। आगे से बात करें कैप्टन की, कैप्टन है टी हर्नांडीज, वाइस कैप्टन है गिरियोड। ये रही मेरी टीम, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।